हेलो किड्स, वल्कम टू किड्स वर्ल्ड, किड्स आज हम UKG क्या क्लास करेंगे, UKG में 14 नमबर पेज में fun with letter पढ़ाएंगे, fun with letter 4, यानि 4th alphabet पढ़ाएंगे, चलो तो 14 नमबर पेज ओपेन करो, देखो, बोर्ड पे आ गया है न, हाँ, उसमें आज हम E सिखेंगे, E alphabet, 4th alphabet E, E for elephant का picture दिया है, हम 3 step से बनाएंगे, देखो तो कैसे बनानी है, मैंने तो यहाँ पे डोटेलेंड बना लिया है, देखो, पहला step पे, ऐसे नीचे से हमको ऐसे लिनी है, फिर second step पे, third step पे, ऐसे, ओके, पेला step पे नीचे से उपर, ऐसे ही cross जैसे करके E बनाने है, आपको दो, तीन बार इसमें practice करनी है, ओके, देखो, कैसे, खाली बोक्स पे दिखाती हो, ऐसे, pen नहीं उठाना बच्चो, यह हमारा fourth alphabet E, E for elephant का picture दिया है न, 14 नमबर पेज में, ऐसे ही E आपको box लिखना है box में, और 15 नमबर पेज में dot दिया है, वो आपके लिए HWA homework है, वो भी आपको dot में ही आपको पुरा करनी है, ऐसे नीचे से लेग, ऐसे उपर में, ऐसे कर दिनी है, हाँ, चलो, अभी, let us practice with E, देखो, यहाँ पे मैं एक लेखूंगी, दो लेखूंगी, तीन लेखूंगी, पे नहीं उठाना, कैसे लिखनी है, यहाँ पे पहले E लेखूंगी, एक हो गया, फिर दो बार, हो गया, फिर तीन बार, ऐसे ही आपको E लिखनी है, ओके बच्चों, यह था हमारा आज का लेक्चर 14 और 15 नमबर पेज़ पे, पे ना उठाके, एक बार, दो बार, तीन बार लिखनी है, आपको प्राटिस के लिए, E 4 एक का पिक्चर भी दिया है उस पे, दिया है ना, हाँ, ओके, आज हमारा 14 और 15 नमबर का लेक्चर यहाँ पे कॉंप्लिट होता है,